दोस्तों, सेब को स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद माना जाता है। हर रोज एक सेब खाने से कैंसर, हाइपरटेंशन, डायबिटीज और दिल से जुड़ी बीमारियों के होने का खतरा कम हो सकता है। सेब में पेक्टिन जैसे फायदेमंद फाइबर्स पाए जाते हैं। सेब एक ऐसा फल है जिसे खाने की डॉक्टर अक्सर सलाह देते हैं। प्राकृतिक दृष्टि से मीठा सेब गर्म व आर्द्र होता है, जबकि खट्टा सेब ठंडा एवं शुष्क होता है। परंतु खट्टा मीठा सेब संतुलित और थोड़ा शुष्क होता है। सेब के पेड़ का समस्त भाग ठंडा व शुष्क होता है और उसके पत्ते और फल में विष विरोधी शक्ति होती है। सेब को स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद माना जाता है। तो चलिए आज हम आपको सेब खाने से होने वाले फायदों के बारे में बताते हैं। नंबर वन, सेब में कैल्शियम, फास्फोरस और पोषक तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। पोषक तत्वों की पूर्ति से ऑस्टियोपोरोसिस को ठीक किया जा सकता है। सेब के सेवन से हड्डियों को कमजोर होने से बचाया जा सकता है। नंबर टू, कच्चा सेब खाने से कब्ज होता है और वह दस्त को ठीक कर देता है। नंबर थ्री, सेब एक प्राकृतिक दातून है जो दांतों की सफाई के अतिरिक्त संक्रमण रोधी होता है और दांतों को मजबूत करता है। नंबर फोर, सेब का पत्ता मूत्रवर्धक है और उसके पत्ते से बने हुए कार्य का प्रयोग गुर्दे का वरम एवं उससे जड़ी समस्याओं के उपचार के लिए होता है। नंबर फाइव, सेब खाने से भय और अनिद्रा जैसी समस्याओं को दूर करने में सहायता मिलती है। नंबर सिक्स, फंसी हुई आवाज के उपचार के लिए सेब खाते हैं और इसी प्रकार खांसी, बवासीर, स्नायुतंत्र से जुड़ी बीमारियों और मोटापे की समस्या से ग्रस्त लोगों के उपचार में भी सेब का सेवन बहुत लाभदायक है। नंबर सेवन, सेब में विटामिन बी और सी पाई जाती है जो आंख, चमड़ा, बाल और नाखून की मजबूती के लिए बहुत लाभदायक है। नंबर एट, गुर्दे की पथरी निकालने में सेब का सेवन प्रभावी है। नंबर नाइन, सेब को उसके छिलके के साथ खाना चाहिए क्योंकि जो विटामिन पूरे सेब में होती है उससे कई गुना अधिक विटामिन केवल उसके छिलके में होती है। नंबर टेन, पका हुआ सेब खाने से नींद आती है और उससे आराम मिलता है। नंबर इलेवन, सेब खाने से बदहजमी व अपच की समस्या दूर करने में सहायता मिलती है। नंबर ट्वेल्व, जुकाम और काली खांसी के उपचार के लिए सेब के शरबत का प्रयोग होता है। नंबर थर्टीन, सेब के सेवन से जोड़ों के दर्द को दूर करने में सहायता मिलती है। नंबर फोर्टीन, सेब खाने से प्यास कम लगती है। नंबर फिफ्टीन, अगर गर्भवती महिलाएं सुबह उठने के बाद एक सेब खा लिया करें तो उन्हें उल्टी नहीं आएगी। और लास्ट है नंबर सिक्सटीन, जो लोग दुबला होना चाहते हैं उन्हें सेब खाना चाहिए। सेब में कैलोरी कम होती है परंतु उससे शरीर को बहुत ऊर्जा मिलती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें।
और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.